हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? मार्गशीर्ष अमावस्या आने वाली है, जिसे हम अगहन अमावस्या भी कहते हैं और कार्तिक माह की अमावस्या के समान ही बहुत ही अद्भुत है। और शनिवार को आ जाए जब अमावस्या, तो कहते हैं सोने पे सुहागा। जो भी लोग त्रस्त हैं, जीवन में परेशान हैं, उन सब के लिए उपाय इस दिन करने मात्र से कहा जाता है बहुत सारी परेशानियों से मनुष्य को मुक्ति मिल जाती है। और ख़ासकर जब शनि अमावस्या पर सूर्य ग्रहण लगता है तो ये बहुत ही खतरनाक माना जाता है, क्योंकि पूरी दुनिया वाकिफ़ है कि सूर्य और शनि यानी पिता और पुत्र में नहीं बनती है। शनि की दृष्टि और दशा को शुभ नहीं माना जाता। शनिदेव को न्याय का देवता कहा जाता है, कर्मफल दाता हैं, दंड अधिकारी हैं, इसलिए जो लोग गलत करते हैं वो सभी शनिदेव से डरते हैं। लेकिन अगर आपने जीवन में कभी किसी के साथ अन्याय नहीं किया है तो आपको शनिदेव से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। शनिदेव को मेहनत यानी परिश्रम का कारक भी माना गया है। तो अगर आप जीवन में देखिए शनि की साढ़े साती आएगी भी, अगर कष्ट आएंगे भी, तो अगर आप बहुत मेहनत के साथ सच्चे रास्ते पर चलते हैं तो आपके थोड़े-थोड़े कष्टों में ही आपकी नैया पार लग जाती है। कुंडली में शनि यदि अशुभ स्थिति में हो तो कष्ट प्रदान करते हैं और इसीलिए वर्तमान समय में मिथुन राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि और कुंभ राशि पर शनि की विशेष दृष्टि है और इसीलिए इन सभी राशियों को विशेष रूप से सावधान रहने की ज़रूरत है। कुछ करें ना करें, कर्म अच्छे करते रहिए, शनिदेव आपको परेशान नहीं करेंगे। अमावस्या तिथि पर छोटे-छोटे उपाय सभी राशि वालों को करने हैं और सूर्य ग्रहण लग रहा है तो थोड़ा विशिष्ट है ये दिन। हालांकि ग्रहण भारत में नहीं लगेगा, पर फिर भी सभी राशियों पर इसका असर ज़रूर पड़ेगा। तो अमावस्या तिथि को जाया ना जाने दें, छोटे-छोटे उपाय ज़रूर करें। अमावस्या तिथि का प्रारंभ 3 दिसंबर को शाम को चार बजकर फिफ्टी फाइव मिनट पर हो जाएगा और अमावस्या तिथि की समाप्ति 4 दिसंबर को दोपहर को एक बजकर बारह मिनट पर होगी। उदया तिथि 4 दिसंबर को रहेगी, इसलिए शनिवार को होने के कारण इसी दिन शनि अमावस्या का पूजन होगा और साथ ही साथ अंतिम सूर्य ग्रहण भी आपका लग रहा है 4 दिसंबर को, यानी शनिवार के दिन सुबह दस बजकर फिफ्टी नाइन मिनट पर शुरू हो जाएगा, दोपहर को तीन बजकर सात मिनट पर भारतीय टाइम के अनुसार यहाँ पर रहने वाला है। हालांकि चंद्र ग्रहण की तरह ही सूर्य ग्रहण को भी बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया, अशुभ माना जाता है और कहा जाता है जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है तो इस दौरान सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर नहीं पहुंच पाता और इसीलिए कैसा दिखता है, जब सूर्य का सिर्फ मध्य भाग ढक जाता है तो सूर्य कंगन की तरह नजर आता है और ये वलय आकार सूर्य ग्रहण कहलाता है और जब पूरी तरह ढकता है तो पूर्ण सूर्य ग्रहण कहा जाता है। इस दौरान कहा जाता है सूर्य पीड़ित हो जाते हैं, सूर्य की शुभता में कमी आती है और इसीलिए शुभ कार्य और पूजा पाठ वर्जित हो जाते हैं। और इ-, इस दौरान आपको कुछ विशेष बातों का ध्यान भी रखना चाहिए। जब भी जहाँ पर भी विश्व में दिखाई दे रहा है वहाँ पर सभी लोग ध्यान रखें कि सूर्य ग्रहण के 12 घंटे पहले सूतक लग जाता है। सभी चीज़ों में तुलसी के पत्ते या कुशा की घास डालकर भोजन पानी में रख देना चाहिए और इस दौरान छूना नहीं चाहिए कुछ भी, सूतक काल जिसे कहते हैं, और पूजा पाठ पर अपना ध्यान रखना चाहिए। इस बार ये सूर्य ग्रहण एंटार्क्टिका हो, साउथ अफ्रीका हो, ऑस्ट्रेलिया हो, साउथ अमेरिका हो, वहाँ पर दिखाई दे रहा है, भारत में नहीं देखा जाएगा। इसकी वजह से सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा। और ध्यान रखना चाहिए आपको कि सूर्य ग्रहण का प्रभाव सभी राशि वाले जातकों पर ज़रूर पड़ेगा। इसके उपाय मैं दूसरे वीडियो में आपको बताऊंगी, इसलिए सभी लोग सावधानी ज़रूर रखें। विशेष रूप से जो भी गर्भवती महिलाएं हैं वो ध्यान रखें, घर के बाहर ना निकलें। बाकी इस दिन शनि अमावस्या है तो पूजा पाठ नॉर्मल चलेंगे और ये पितृ अमावस्या भी कही जाती है। अघन अमावस्या तो कहते ही हैं, साथ ही साथ इस अमावस्या को पितृ तृप्त अमावस्या भी कही गई है और mata lakshmi को भी बहुत प्रिय है। इसलिए इस अमावस्या पर एक तो आप पितृ पूजन करते हैं, पितृ के निमित्त स्नान, दान, तर्पण आदि करते हैं तो पितृ आपके प्रसन्न होते हैं। साथ ही साथ इस दिन लक्ष्मी पूजन का भी विधान आता है। पूरी व्रत रख करके पूरी श्रद्धा से जो भी मनुष्य इस दिन पूजा करता है, मंत्रों के जप करता है, माँ का ध्यान करता है, उनको बहुत सारे धन की प्राप्ति होती है। विशेष रूप से इस शनि अमावस्या को भगवान श्री कृष्ण और mata lakshmi का संयुक्त पूजन का भी विधान आता है। पितृ के निमित्त आप पूजा करके आप इस दिन पूजा और उपवास करने से पितृगण के साथ साथ ब्रह्मा हो, इंद्र हो, रुद्र हो, सूर्य हो, अग्नि हो, समस्त भूत प्राणियों को भी तृप्ति मिलती है। और संतानहीन अगर योग है, राहु दोष है आपके जीवन में, तो उससे भी छुटकारा मिलता है, मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, शनिश्चरी अमावस्या है तो शनि देव को सब सर्वाधिक प्रिय है और शनि अमावस्या का दिन संकटों के समाधान के लिए विशेष महत्व रखता है। शनि देव इस दिन अपने भक्तों पर कृपा बरसाकर उन्हें कष्टों से मुक्ति मिल देते हैं। इस दिन आपको छोटे रूप में जैसे भी आप जिस भी देवी देवता अपने इष्ट देव का पूजन करना चाहें कीजिए। आप हनुमान जी का पूजन करना चाहते हैं हनुमान जी का पूजन करिए। आप शनि देव का पूजन करना चाहते हैं उनका कीजिए। आप श्री कृष्ण भगवान का, आप लक्ष्मी माता का, जिसका भी आपके जो इष्ट है उनका आप पूजन कर सकते हैं। आप संयुक्त पूजन कर सकते हैं सभी देवी देवता का। और इस दिन तिल के तेल का दीपक जलाइए, इससे क्या है, पापों का नाश होता है। चंदन की धूप करनी चाहिए, आप चंदन का इत्र चढ़ा सकते हैं, गुलाब का इत्र mata lakshmi को इस दिन चढ़ाइए। पीपल के पत्ते पर स्वस्तिक चिन्ह बना करके आपको अर्पित करना चाहिए। और शनि देव के मंदिर जा सकते हैं तो इस दिन शनि मंदिर जा करके दर्शन कीजिए, वहाँ पूजन कीजिए, सरसों का तेल चढ़ाइए। और जो लोग भी छाया दान कर सकते हैं। इस दिन छाया दान अवश्य करना चाहिए। छाया दान कैसे किया जाता है? एक कांसे की कटोरी में या फिर लोहे की कटोरी या स्टील की कटोरी ले लीजिए, उसमें आप सरसों का तेल भर लीजिए। ध्यान रखें, दूसरे कुछ लोग मीठा तेल देते हैं, ऐसा नहीं करें। सरसों का तेल लीजिए, उसमें अपना चेहरा देखिए और उसके बाद उसे आपको किसी डाकोत को दान कर देना चाहिए। अगर आपके वहाँ डाकोत नहीं आते हैं तो आप इस तेल को शनि मंदिर में भी चढ़ा सकते हैं या अपने घर के सामने एक छोटा सा पत्थर रख लीजिए, उसको शनि देव का भाव करके वहाँ पे आप इसे अर्पित कर सकते हैं, या फिर ऐसे ही शनि सरसों तेल का इस दिन आप दान कर दें। दोस्तों, शनि अमावस्या है तो शनि चालीसा है, शनि के स्तोत्र हैं, शनि मंत्र है, शनि देव की आरती है, ये सब करने से भी आपको शुभ फलदायी शुभ फलदायी माना गया है। और इस दिन आप जब भी हनुमान जी की पूजा करेंगे तो उनको रोली, चंदन, सिंदूर ये चढ़ाइए, तिल, जौ, अक्षत चढ़ाने चाहिए। इस दिन उनको लड्डुओं का या खीर का भोग लगाइए और जो भी देवी देवता की पूजा करें उनके मंत्र की माला का आप जप कर सकते हैं। जैसे लक्ष्मी माँ की पूजा कर रहे हैं तो ओम श्रीम ह्रीम क्लीम माया पुर्यै नमः, इस मंत्र का जप होगा। शनि जी, शनिदेव की पूजा कर रहे हैं तो शम शनिश्चराय कर्म कृते नमः। राहु दोष से मुक्ति के लिए आप इस दिन चार सिक्के लेकर के ओम रांग राहवे नमः इस मंत्र का जप कीजिए और फिर अपने सिर के ऊपर से वार करके आप ये सिक्के जल में प्रवाहित कर सकते हैं। जो भी भगवान श्री कृष्ण का पूजन कर रहे हैं तो आप मंदिर में इस दिन कटहल ले लीजिए एक छोटा सा, और कटहल पर ओम क्लिम कमला नाथाय नमः, क्या बोलेंगे? ओम क्लिम कमला, कमला किसका नाम है? लक्ष्मी माँ का भी एक नाम है। मैंने बताया इस दिन श्री कृष्ण भगवान और लक्ष्मी माँ का संयुक्त पूजन होता है। तो आप मंत्र बोलेंगे ओम क्लिम कमला नाथाय नमः। इस मंत्र को बोलते हुए कटहल आप पहले उस पर जप कर लीजिए 108 बार। इसके बाद आप कृष्ण भगवान के मंदिर में कटहल चढ़ा सकते हैं या किसी गरीब को दान दे दीजिए। संकट बहुत ज़्यादा है आपके जीवन में तो इस दिन आपको सरसों का तेल लगी हुई गुड़ की रोटी आप किसी काले जानवर को खिला सकते हैं, काली गाय हो, काला कुत्ता हो, किसी को भी खिलाइए, ये भी बहुत अच्छा होता है। और इस दिन आपको एक पताका, विष्णु भगवान का कोई मंदिर है तो ध्वजा आप इस दिन चढ़वा सकते हैं। कहते वो ध्वजा जितनी ऊंची लहराती है, जीवन में आपको आपका यश मान सम्मान इतना ही ऊंचा लहराता है। स्थायी लाभ की प्राप्ति हेतु आपको झंडा वहाँ लगे रहने देना चाहिए। चाहे तो समय समय पर आप जा करके इसे बदलवा सकते हैं या खुद भी बदल सकते हैं। ये आपके लिए धन प्राप्ति के योग बनाता है। दोस्तों, शनि देव का दिन है, इस दिन आपको फिटकरी के भी उपाय करने चाहिए, फिटकरी का दान करना चाहिए। फिटकरी आप घर पे छोटे-छोटे उपाय कर सकते हैं फिटकरी से। इस दिन कड़वा तेल हुआ, कड़वा तेल यानी कि सरसों का तेल और काले उड़द, काले तिल, लोहा, काला कपड़ा, नीला पुष्प, ये सभी चीज़ें आप लेकर के एक पोटली जैसी बना लीजिए और ओम नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम नमामि शनैश्चरम, इस मंत्र का आप ज़्यादा से ज़्यादा जप करते हुए आप इस, इस पोटली को आप दान कर दीजिए। इससे शनि देव का प्रकोप शांत होता है और अन्य ग्रहों के भी अशुभ प्रभावों से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, इस दिन आपको पीपल का वृक्ष अगर आसपास है तो पूजन ज़रूर करना चाहिए। और कोई व्यक्ति ऐसा है आपके घर में जिसको नज़र लग गई है या उसके जीवन में बार बार बाधा आती है, आपका घर ही ऐसा है जहाँ पे हर चीज़ में नुकसान होता है, तो आपको फिटकरी का उपाय ज़रूर करना है। फिटकरी आपको पाँच सात रुपए में मिल जाती है कहीं पर भी, हमेशा फिटकरी घर पे रखा करें। और पहले ज़माने में तो लोग फिटकरी जब शेविंग करते थे उसके बाद फिटकरी ही घसा जाता था, उनके जो शेविंग पार्ट होता था, गाल चीक्स होते थे, वहाँ पे उनको रगड़ के फिटकरी को उनको एंटीसेप्टिक की तरह यूज़ किया जाता था। और कई घरों में जहाँ पे फ़िल्टर आदि नहीं होते थे वहाँ पे पानी को भी फ्रेश करने के लिए फिटकरी जल में घुमाया जाता था, ताकि सारी पानी की गंदगी होती है वो नीचे बैठ जाती है, फ्रेश वाटर हो जाता है। फिटकरी अपने आप में बहुत हेल्दी होती है। कभी-कभी बोलती हूँ, मैंने एक और वीडियो अभी रिसेंटली दिया था, उसमें आपको बताया था कि फिटकरी के पाउडर से आपको कभी-कभी दांत भी मांजने चाहिए, ये भी आपके लिए बेनिफिशियल होता है। इसके साइंटिफिक रीजंस भी होते हैं, साथ-साथ आपके ग्रहों को भी मजबूत करता है। और कभी-कभी फिटकरी के पानी से आपको नहाना भी चाहिए। साथ ही साथ जिसका दुर्भाग्य बहुत ज़्यादा है, परेशानियां हैं, घर में नुकसान होते हैं, तो फिटकरी का एक टुकड़ा ले लीजिए शनि अमावस्या के दिन। और इसे अगर किसी पर्टिकुलर पर्सन पे करना चाहते हैं तो सिर से पाँव तक सात बार आप सीधी दिशा में क्लॉकवाइज यानी घड़ी की सीधी दिशा में आपको घुमाना है। और फिर आप चाहें तो आ, आप इसे टुकड़े को जला दीजिए या फिर बहते जल में आप प्रवाहित कर सकते हैं या किसी पीपल के नीचे गाड़ सकते हैं। इसी प्रकार से अगर आप घर पे करना चाहते हैं तो आप फिटकरी का एक टुकड़ा ले लीजिए और उसे काले कपड़े में बांध करके आप अपने घर के मुख्य द्वार के दाहिने साइड में ऊपर कॉर्नर में इसे हैंग कर दीजिए। घर का दाहिना कैसे होगा, घर के बाहर चले जाइए और फिर घर की तरफ मुख करके खड़े हो जाइए और फिर आपका जो राइट हैंड साइड होगा वहाँ ऊपर में आपको इसको टांगना है। दोस्तों कहते हैं कि फिटकरी को इस तरह से अगर पहले से आपने कोई फिटकरी लगाई हुई है इस तरह से दरवाजे पे, तो आज के दिन उसे जला करके दीजिए, जला दीजिए। और कहते हैं कि जैसे जैसे फिटकरी आग में जलती है वैसे वैसे बुरी नज़र का असर ख़त्म होने लगता है। आप चाहें तो इस दिन फिटकरी से एक छोटा सा उपाय और कर सकते हैं। एक आंकड़े का जो आंकड़े का पौधा होता है उसमें से थोड़ी सी जड़ ले लीजिए, एक फिटकरी का टुकड़ा ले लीजिए, एक कोयले का टुकड़ा ले लीजिए और इसे काले कपड़े में बांध करके आपके अगर बार बार घर में एक्सीडेंट्स होते हैं या बाहर में किसी पर्टिकुलर दिशा से आपके घर में परेशानियां ज़्यादा आती है तो उस एरिया में आपको सात बार चक्कर घूमना है। सात चक्कर उस जगह पर आप घूम लीजिए।
परिक्रमा कर लीजिए साथ। अगर लेट सपोज आपकी गाड़ी पे नज़र लगती है, गाड़ी के एक्सीडेंट होते हैं बार बार, तो आपको ये पोटली लेकर के आपको सात बार अपनी गाड़ी के सात बार घूमना है, सीधी दिशा में घूमना है, घड़ी की सीधी दिशा में घूमना है। एक प्रकार का उसारा हम कर रहे हैं। और इसके बाद आपको छुपा करके उस कॉर्नर में आपको जहाँ पर जिस स्थान से आपको लगता है कि बुरी नज़र ज़्यादा आती है, एक्सीडेंट्स होते हैं या इस तरह से विपदाएं ज़्यादा आती है या आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट होता है, गाड़ी में किसी कॉर्नर में इस पोटली को आपको छुपा करके रखना, रख देना है। ऐसा करने से दुरात्माओं से रक्षा होती है और अगर दुर्घटनाएं होती उस पर्टिकुलर दिशा से या प्रॉब्लम्स आती है उस पर्टिकुलर दिशा से या गाड़ी में दुर्घटना ज़्यादा होती है तो वो धीरे-धीरे कम हो जाती है। दोस्तों, आज के दिन अपने जीवन में गति बनाए रखने के लिए अपने हाथ में एक फिटकरी का टुकड़ा ले लीजिए और ओम ब्रांग ब्रीम ब्रौम सह बुधाय नमः, स्पेशली जो करियर ओरिएंटेड लोग हैं उनको ये उपाय करना चाहिए, या स्टूडेंट्स हैं कंपटीशन में कोई अपेयर करना चाहते हैं वो ये उपाय कर सकते हैं। और ओम ब्राम ब्रिम ब्रौम सह बुधाय नमः इस प्रकार का मंत्र जप करते हुए आपको ग्यारह बार उस फिटकरी के टुकड़े को बहते जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। इससे आपके जीवन में गति आती है। दोस्तों, सभी लोग कर सकते हैं। अच्छा, कुछ लोगों के जीवन में कर्ज चढ़ जाता है, तो कर्ज की मुक्ति के लिए अक्सर पहला बात है मैं हमेशा कहती हूँ कर्ज ना लें। कर्ज लेना बहुत आसान होता है, चुकाना मुश्किल होता है। अपने दायरे में, अपने जो कहते हैं ना चादर है उतनी पैर पसारें। अगर आपको लगता है रियली कि आप इतना कर्ज चढ़ा, चुका पाएंगे तो ही आपको उतने अमाउंट का कर्ज लेना चाहिए, नहीं तो प्लीज़ कृपया लालच में आकर के कर्ज ना लें। और अगर आपने ले लिया है, परेशान हो रहे हैं, तो एक बार एक छोटा सा उपाय कहा जाता है शास्त्रों में कि करने से कर्ज मुक्ति का उपाय होता है। तो एक तो ऋण मोचक मंगल स्तोत्र का पाठ किया करें, वो अच्छा रहता है। और दूसरा उपाय है एक पान के पत्ते पर थोड़ी सी फिटकरी और सिंदूर बांध करके अमावस्या की सुबह या शाम के समय आप पीपल के पेड़ के नीचे किसी बड़े पत्थर से दबा दीजिए अपनी परेशानी को बोलते हुए, और तीन अमावस्या तक आप ये काम करेंगे। ऐसे शनिवार को भी कर सकते हैं, पर बेस्ट होता है अमावस्या को करें। तीन अमावस्या आप इस उपाय को करेंगे तो आपका कर्ज चुकने का रास्ता बैठ जाता है। अगर आपके बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं, सफलता से कुछ कदम पहले आपका काम असफल हो जाता है, तो आज के दिन आपको एक छोटा सा उपाय और बता देती हूँ दोस्तों। फिटकरी का ज़बरदस्त उपाय होते हैं, फिटकरी से ज़रूर करें। एक छोटा सा मिट्टी का बर्तन ले लीजिए, उसमें थोड़ी सी मूंग भर दीजिए, साबुत मूंग जो होती है ग्रीन वाली, वो आपको भरनी है थोड़ी, और उस पर एक टुकड़ा फिटकरी उसके अंदर डाल दीजिए। अब उस पर ढक्कन लगा लीजिए और अपने सिर से सात बार घुमाकर उस मटकी को आपको किसी को दान कर देना, मंदिर में चढ़ा दीजिए और या फिर आप किसी पीपल के नीचे उसे खड्डा करके गाड़ दीजिए। आप देखेंगे ऐसा करने से आपके सारे काम बिगड़े काम बनने लगेंगे, आपको हर तरफ सफलता मिलेगी। और अगर बाधाएं ज़्यादा आ रही थी काम में, बार बार अटक रहा था आपका काम, तो वो बाधाएं उस सिकोरे में, जो मटकी है छोटी सी, उसके अंदर आपकी बाधाएं ट्रैप होकर के आपके जीवन से दूर चली जाएगी।
अगर आपको लगता है कि आपके सोचने समझने की शक्ति कुछ कमज़ोर पड़ गई है, कोई भी फैसला लेने में बहुत समय लगने लगा है, समझ नहीं आता आजकल क्या करें क्या ना करें, बार बार ध्यान भटकने लगा है, तो आज के दिन आप सुबह सुबह अमावस्या की तिथि को स्नान कर लीजिए। फिर माँ दुर्गा को आप लाल रंग का एक फूल हाथों में ले करके और सवा किलो मसूर की दाल, लाल मसूर जो होता है ना, उसकी दाल ले लीजिए। एक टुकड़ा फिटकरी अपने सिर के ऊपर से वार करके उस लाल कपड़े में बांधकर माँ देवी के चरणों में अर्पित कर दीजिए। और आप उनसे वहीं बैठ करके सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते, ये बोलते हुए आप जितनी बार, आप 108 बार बोल सके तो बहुत अच्छी बात है। उस पोटली को हाथों में ले लीजिए और बोलते जाइए, ज़ोर ज़ोर बोलते जाइए। देवी के मंत्र का उच्चारण हमेशा ज़ोर से होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। ज़ोर से बोले सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते, इस प्रकार से बोलते हुए आप माँ को, वो देवी को चरणों में अर्पित कर दीजिए और वहीं रहने दीजिए जब तक आपकी समस्या का समाधान ना हो, मेंटल स्थिति आपकी ठीक ना हो, उस पोटली को वहीं रहने दीजिए। आप चाहें तो इस पोटली को अगले अमावस्या पर और बदल भी सकते हैं और पुरानी पोटली को आप किसी बहते जल में विसर्जित कर सकते हैं या किसी पीपल के नीचे दबा सकते हैं या घर में ही कोई पौधे के अंदर दबा दीजिए। दोस्तों, आप देखेंगे आपके सोचने समझने की शक्ति मजबूत होगी, आप अपने काम में एकाग्र हो जाएंगे और सही समय पर सही फैसले लेने में भी सामर्थ्यवान होंगे। बहुत सारे ऐसे ही बहुत छोटे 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 उपाय हैं, आप कुछ करें ना करें इस दिन अगर बिजनेस आदि में भी ग्रोथ नहीं हो रही है, हानि हो रही है, तो आज के दिन आपको पवित्र नदियों में स्नान कीजिए। सबसे इम्पॉर्टेंट यही है, पवित्र नदियों में सुबह सुबह उठिए, अपने हथेलियों के दर्शन कीजिए, धरती माँ को प्रणाम कीजिए और इस दिन अपने घर के मुख्य द्वार को साफ सुथरा करके सुंदर से रंगोली आदि, तोरण आदि लगाइए। और इस दिन जो भी भोजन बनाएंगे आ, आ, उसमें से थोड़ा भोजन अपने पितृ के नाम का निकालकर गौ माता को हुआ, कौओं को हुआ, डॉग्स को हुआ, आपको खिलाना चाहिए। किसी ब्राह्मण को वस्त्र आदि उनके निमित्त या भोजन आदि दान करें। तीर्थों के जल में स्नान करें, तीर्थ ना हो तो घर में ही गंगा जल आदि डाल करके स्नान कीजिए और पूरे दिन पवित्रता से अपने इष्ट का ध्यान करते हुए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय ऐसा करते हुए आपको दिन व्यतीत करना चाहिए। शनिवार अमावस्या है तो ओम शम शनिश्चराय नमः ये कीजिए, ओम हंग हनुमते नमः, ओम लक्ष्मी माताए नमः, ओम महालक्ष्मी नमः, श्री कृष्ण भगवान की जय। जो आपके इष्ट हैं उनका ध्यान करते करते दिन को व्यतीत कीजिए। और इस दिन तामसी भोजन नहीं करना है, किसी भी प्रकार की शेविंग आदि, बाल आदि बनाना नहीं करना है आपको। छोटे छोटे जो हर कार्य में तीज त्योहार पे मनाई की गई बातें हैं उनका ध्यान रखना चाहिए। झूठ बोलना, चुगली करना, बुराई करना, मारपीट करना, चोरी करना, ये सभी इस दिन निषेध है, ना करें, ऐसे भी नहीं करना चाहिए और आज के दिन तो बिल्कुल ना करें, नहीं तो इसका सीवियर फल भोगना पड़ता है। तो बड़े सात्विकता से इस दिन को बिताइए और ज़्यादा से ज़्यादा ओम शम शनिश्चराय नमः, हनुमान चालीसा आदि का पाठ करें। जो लोग के भी देशों में ग्रहण लग रहे हैं, आप साउथ अमेरिका में हैं, ऑस्ट्रेलिया में, अफ्रीका में हैं, जहाँ जहाँ पर ग्रहण लग रहे हैं वहाँ पे 12 घंटे पहले सूतक लगेगा, इस बात का ध्यान रखें। तो नियमों का पालन करें और जो गर्भवती महिला है वो इन जगहों पर विशेष रूप से ध्यान रखें। बाकी जहां सूतक नहीं लग रहा है, जहां जैसे भारत में ग्रहण विजिबल नहीं है, यहां पर गर्भवती महिलाओं को कोई सेफ्टी रखने की ज़रूरत नहीं है, अपना नॉर्मल रूटीन लाइफ चलता रहेगा। इसलिए किसी प्रकार का वहम विचार ना रखें और अपने शनि अमावस्या की पूजा का जो भी विधान है या स्नान आदि है वो ज़रूर करें। अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से दोस्तों नेगेटिविटी को दूर करने का दिन है तो इसका पूरा पूरा यूटिलाइजेशन करें और ग्रहण के प्रभाव सभी राशियों पर पड़ेंगे, इसके बारे में मैं दूसरे वीडियो में आप सभी से बातें करूंगी। तब तक के लिए आज के लिए इतना ही। Take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।